साल का आखरी सूरिग्रहन दिवाली के अगले दिन लगने जा रहा है। इसका प्रभाव भारत में पड़ेगा। इसलिए गर्वती महिलाएं सावधान रहें और सूरिग्रहन के समें ये काम ना करें। सूरे ग्रहन के समय गर्वती महिलाएं किसी भी नुकीली चीजों का प्रयोग भूल कर भी ना करें क्योंकि ऐसी माननेत है कि ऐसा करने पर उनके शिशु के अंदर विकृती आ सकती है। सूरिग रहन के दोरान गर्वती महिलाएं किसी भी प्रकार की सिलाई कड़ाई आदी कोई भी कारे ना करें सोरे ग्रहन के दौरान गर्वती महिलाओं को सबजी काटना, भोजन बनाना, नुकीरे या धारधार उपकरोन से जोड़ा कोई भी काम बिलकुल भी नहीं करना चाहिए कहा जाता है कि इससे बच्चे को शारिरिक दोश हो सकता है सोरे ग्रहन के समय गर्वती महिलाओं को चाय पीना, भोजन करना आदी वर्जित होता है धार्मिक माननेताओं के अनुसार ग्रहन के दुश प्रभाव से पका हुआ खादे पदार्थ दोशित हो जाता है सूरे ग्रहन प्रारंब होने से समापन तक गर्बती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। माननेता है कि ऐसा करने से बच्चे में दोश हो सकता है। सूरे ग्रहन के दौरान सूरे के ओर नहीं देखना चाहिए। क्योंकि इसमें हानिकारा किरने होती है जो आखों कर सकती है देश में पढ़ने वाले ग्रहन को शुब नहीं माना जाता इसलिए इस दिन लोगों को कई तरह की साफधानिया बरतनी होती है खास कर गर्वती महिलाओं को जिसकी जानकारी हमने आपको इस विडियो में दी है उमीद करते हैं कि इसका 25 अक्टूबर को आप विशे धियान रखेंगे